दो सितंबर का दिन आज भी मसूरी वासियों की धड़कनें बढ़ा देता है। जी हां, इस दिन उन्नीस सौ चौरानवे में तत्कालीन उत्तर प्रदेश सरकार के इशारे पर पी ए सी और पुलिस ने शांतिपूर्ण तरीके से उत्तराखंड राज्य आंदोलन को आगे बढ़ा रहे आंदोलनकारियों पर बिना किसी चेतावनी के गोलियां बरसा दी थीं, जिससे इस हमले में मसूरी के छह आंदोलनकारी शहीद हुए थे और कई लोग घायल हुए थे। वहीं इस दौरान एक पुलिस उपाधीक्षक की भी मौत हुई थी। दो सितंबर का दिन मसूरी के इतिहास में काले दिन के रूप में दर्ज है। मसूरी के झूलाघर के समीप संयुक्त संघर्ष समिति के कार्यालय में आंदोलनकारी एक दिन पहले खटीमा में हुए गोलीकांड के विरोध में क्रमिक अनशन पर बैठे थे। तभी अचानक पी ए सी और पुलिस ने आंदोलनकारियों पर बिना पूर्व चेतावनी के ही गोलियां बरसानी शुरू कर दी थी। वहीं राज्य आंदोलनकारियों का कहना है कि उत्तराखंड राज्य की मांग को लेकर प्रदेश की जनता ने बहुत दर्द सहे। हालांकि इस संघर्ष का सुखद परिणाम भी मिला और उत्तराखंड राज्य बना, लेकिन आज भी यहाँ की जनता मूलभूत सुविधाओं को लेकर तरस रही है। यही कारण है कि पहाड़ी से लगातार पलायन कर शहरों की ओर रुख कर रहे हैं। मसूरी से नरेश नौटियाल की रिपोर्ट।
सितंबर का दिन हम मसूरी वासियों के लिए, पूरे प्रदेश के लिए बहुत ही दुखद दिन है। हम लोग उसको याद करते हैं तो सभी लोगों की आंखें नम हो जाती हैं। और आज की तारीख में विगत कई वर्षों से हम इस दो सितंबर के दिन को एक शहीद दिवस के रूप में यहाँ मनाते हुए आ रहे हैं।
एक सितंबर को हम सबको ये पता चला कि खटीमा में गोलीकांड हो गया, उसकी वजह से जो है सब लोग गुस्साए हुए थे और दो सितंबर को सुबह सुबह सबने जो है अपने अपने घरों से निकलना शुरू कर दिया था। घर से निकलते हुए सब लोग लंडौर बाजार गए। लंडौर बाजार हमारे आदरणीय श्री पंवार जी भी उसको लीड करा करते थे। इनके साथ चलते चलते जनता जुड़ती गई, जनता जुड़ती गई। सबके दिलों में ये उस समय खून खौला हुआ था कि एक सितंबर को जो गोलीकांड हुआ वो बहुत गलत हुआ।